मैं JP Singh Nalanda news 24 में आप सभी का स्वागत करता हूं। पावापुरी अस्पताल का काला सच हुआ उजागर। बिहार में बिहार सरकार आम आदमी को दिखाने के लिए और अपनी वाहवाही लूटने के लिए करोड़ों रुपए खर्च कर अस्पताल बनवा रही है और जनता यह जानकर काफ़ी खुश होगा कि बिहार में पीएमसीएच अस्पताल के बाद भी एक नया अस्पताल तैयार करवाया है, जो पीएमसीएच से भी ऊंचा है, पर उस अस्पताल को भी आम आदमी घृणा की दृष्टि से देखती है। वह अस्पताल पावापुरी हॉस्पिटल है। पावापुरी हॉस्पिटल में डॉक्टर नहीं, दानव रहते हैं। सरकार तो बड़ा अस्पताल बना दिया, लेकिन इस अस्पताल के अंदर जो डॉक्टर काम कर रहे हैं वह डॉक्टर नहीं, दानव है। ब्रेकिंग न्यूज़, पावापुरी अस्पताल अस्पताल नहीं, मौत का अड्डा है। ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि पावापुरी अस्पताल की कुव्यवस्था के कारण लोगों की जानें जा रही है और यहाँ के डॉक्टर झूठा रिपोर्ट बनाकर अपना बचाव कर रही है। सोचने वाली बात यह है कि सरकार ने अस्पताल अभी-अभी नया बनवाया है, फिर अस्पताल की कुव्यवस्था कैसे हो सकती है। सरकार इस अस्पताल को बनाने में नई ईंट और सभी सामग्री मिलाकर एक नया भवन निर्माण करती है। जब अस्पताल के अंदर सारी सुविधाएं पूरी नहीं थी तो फिर इस अस्पताल को चालू कैसे कर दिया गया? जनता अपना इलाज इन नई बनी इमारतों से करवाएगी क्या? हमें ऐसे ऐसे बड़ी बिल्डिंग नहीं चाहिए। यहाँ डॉक्टर मरीजों के शरीर का व्यापार कर रहे हैं। हमें छोटे-छोटे डिस्पेंसरी चाहिए जहाँ डॉक्टर रूपी इंसान हो, राक्षस नहीं। पावापुरी अस्पताल में राम अवतार साल जो बिहार शरीफ के रहने वाले हैं, कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे और रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई थी। इसके बाद इन्हें पावापुरी अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां इनकी मौत हो गई। बीते कुछ दिनों में पावापुरी अस्पताल में कोरोना से दो लोगों की मौत हो गई और यहां के डॉक्टर उन्हें हार्ट अटैक के साथ-साथ कोरोना निगेटिव की पर्ची जमा कर चली गई। पावापुरी अस्पताल का यह आलम है कि राम अवतार साल के पुत्र अपने पिता की हालत खराब होते देख डॉक्टर को बुलाने के लिए काफ़ी कोशिश की, काफ़ी आवाज़ लगाई, पर कोई भी डॉक्टर उस वक्त नहीं पहुंचा।
और राम अवतार की मौत हो गई। राम अवतार साल की मौत होने के बाद डॉक्टर आए और उन्हें हार्ट अटैक की पर्ची थमाकर अपना पल्ला झाड़ लिया, जबकि हकीकत कुछ और भी बयां कर रही है। इस सभी के पीछे बिहार सरकार का भी बहुत बड़ा हाथ है। बिहार सरकार डाटा को छुपाने और बदलने का भी काम कर रही है। पावापुरी हॉस्पिटल के डॉक्टर के लापरवाही से एक मरीज की मौत। इस न्यूज़ को उजागर बिहार विधानसभा के आप नेता एस एस प्रभाकर उर्फ पप्पू जी ने किया है और प्रभाकर जी ने कहा, बिहार सरकार स्वास्थ्य में पूरी तरह फेल हो चुकी है। नीतीश बाबू को केवल अपनी कुर्सी की चिंता है, बिहार की जनता की नहीं।